बाग लगाएँ, लेमन हो गया, आड़ू हो गया, अंगूर हो गए और खुबानी, आलू बुखारा, ये ज़रूर लगाने चाहिए, इसका बहुत फ़ायदा है। ये जब मैंने अपनी एजुकेशन कंप्लीट की तो फिर मैंने सोचा कोई बिज़नेस करना चाहिए, तो फिर मैं आउट ऑफ सिटी काफ़ी जाता रहता रहता हूँ, तो मैंने भी बागों का विज़िट किया, तो इस वजह से मैंने चेक किया और मैंने देखा, फिर मैंने अपने बाग खुद लगाया। मैं ज़मीन रकबा पड़ा था मेरा अपना, तो इसकी आमदन की आमदन एक मुरब्बे की जितनी है,
यानी एक एकड़ की जो आमदन है वो एक मुरब्बे जितनी।
जी।
बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं आपका दोस्त, आपका host Mansha Tahir, the talent international में खुशामदीद। दोस्तों, जैसा कि आपको मालूम है कि हम आपको मुख्तलिफ़ बिजनेसमैन, टैलेंटेड पर्सनैलिटीज़ से मिलाते रहते हैं। आज हमारी जो एक टैलेंटेड पर्सनैलिटी है, इन्होंने जंगल में मंगल लगा रखा है और हम इनसे पूछेंगे कि इनकी तालीम क्या है और इसके साथ साथ ये क्या कर रहे हैं। इन्होंने मुख्तलिफ़ किस्म के फ्रूट का बाग जो है यहाँ लगा रखा है और इसके अंदर हम इनसे पूछेंगे कि कौन कौन से फ्रूट हैं और आया ये पाकिस्तान में भेज रहे हैं या पाकिस्तान से बाहर भी भेज रहे हैं और नेक्स्ट इनके क्या प्लान हैं, ये सारी उनके साथ बातें करेंगे। मेरे साथ मौजूद हैं आज की एक नौजवान बिजनेसमैन, टैलेंटेड पर्सनैलिटी जनाब Abrar Safdar Gujar साहब। हम उनसे मिलते हैं और आपको बताते हैं कि इन्होंने ये बाग कब शुरू किया, कैसे शुरू किया, ये सारी बातें हम इनके साथ करेंगे। जी अबरार साहब, कैसे हैं आप? खैरियत से हैं?
जी अल्लाह का शुक्र, अल्लाह का एहसान है।
अबरार साहब, माशाअल्लाह मुझे देखकर ये बड़ी खुशी हुई है कि यहाँ आपने जंगल के जंगल में मंगल लगा रखा है। ये मुख्तलिफ़ अक़साम के फ्रूट का आपने बाग लगा रखा है। सबसे पहले आप अपने बारे में बताएं कि आपकी एजुकेशन क्या है और आप इस बिज़नेस की तरफ क्यों आए?
बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हमें ये शौक़ हुआ है, पहले तो हम जॉब जॉब के बारे में सोचा था हमने, मैंने एजुकेशन की, लेकिन बाद में सोचा जॉब में क्या रखा है।
हम्म।
फिर हमने कहा बिज़नेस की तरफ आते हैं, अपने गांव में लगाते हैं बाग। हमने मुख्तलिफ़ किस्म के फल लगाए हैं, आड़ू लगाया है, लेमन भी लगाया है और खुबानी लगाई है, आलू बुखारा लगाया है और अंगूर भी अंगूर भी लगाए हैं।
अंगूर भी लगाया हुआ आपने।
तो बड़ा मज़ा आ रहा है बिज़नेस का।
अबरार साहब, ये मुझे बताएं कि आपको ये आइडिया कहाँ से आया?
ये आइडिया तो बुक्स में पढ़ा, फिर मैं आउट ऑफ सिटी काफ़ी जाता रहता हूँ, वहाँ से मैंने देखे बाग शाग काफ़ी लोगों ने लगाया, वहाँ से मैंने देखा ये चीज़ें लगानी चाहिए, तो इस वजह से मुझे शौक़ पैदा हुआ है।
ये ज़मीन आपकी है या आपने ठेके पे ली हुई है, ये कैसे है?
ये हमारी अपनी है, ज़ाती है, तो पूरा हमने पूरा आधा मुरब्बा ये बागों में लगाया हुआ है।
आपने तकरीबन साढ़े पाँच एकड़ के अंदर बाग लगा रखा है, ये ज़मीन आपकी अपनी है।
जी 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 अपनी।
तो आपने इसके अंदर कौन कौन से फल जो हैं, कौन कौन से जो मुख्तलिफ अकसाम के जो फल हैं वो लगा रखे हैं, ये ये बताइए प्लीज़।
हमने अंगूर की तीन चार आइटमें लगाई हैं, जो थॉमसन है, तो किंग रूबी है, ब्लैक है, इसमें चार अकसाम लगाई हैं जो बहुत अपने इलाके के हिसाब से लगाई हैं, जो इधर चलता है।
सही है, इधर जो चलता है।
हाँ जी चलता है।
तो अभी कौन कौन सा फल जो तैयार हो चुका है?
अभी आड़ू भी तैयार है हमारा और अंगूर भी तैयार हैं, आलू बुखारा भी तैयार है, खुबानी भी तैयार है माशाल्लाह।
ये कितना अरसा पहले आपने बाग लगाया था?
ये हमने 2016 में लगाया था, तो अब तीन चार साल बाद फुल ये रेडी हो चुका है।
तो ये आप मुझे बताएं, आप हमारे नाज़रीन को बताएं कि आपने ये जब बाग लगाया इसके अंदर इन्वेस्टमेंट कितनी की हुई है?
ये हमने स्टार्ट तो लिया था कोई बारह चौदह लाख से।
अब ये फल जो है ये आप लोकली तौर पर बेचते हैं या नेशनल लेवल पे, यानी मुल्क मुल्की लेवल पे, या मुल्क से बाहर भी बेचते हैं?
ये हमारे आउट ऑफ सिटी जाते हैं, मुल्तान हो गया, लाहौर हो गया, बड़े बड़े कैश एंड कैरी में जाते हैं स्टोर में, जैसे मेट्रो हो गया, ऐसे बहुत सारी जगहों में जाते हैं।
तो अभी आपका इरादा है कि इसको पाकिस्तान लेवल पे रखेंगे, इसका बाहर ले जाने का इरादा है?
नहीं, अब सोच रहे हैं इसको आउट ऑफ कंट्री का करें, तो वह राब्ते हुए हैं, तो सैंपल शैम्पल भेजे मैंने, तो देखें इंशाल्लाह।
हम्म। तो ये आपने चार साल पहले शुरू किया था, जब दो साल के बाद इसने फल देना शुरू कर दिया, तो क्या आप समझते हैं कि जो आपकी इन्वेस्टमेंट थी वो कितनी देर में पूरी हो जाएगी?
इन्वेस्टमेंट तो दो साल में, दो साल जब फल देना शुरू हो जाता है, दो साल में पूरी हो जाती है,
यानी दो साल के अंदर इन्वेस्टमेंट पूरी हो जाती है, उसके बाद जो है आपका प्रॉफिट शुरू होता है, दो साल के बाद शुरू होता है।
प्रॉफिट शुरू हो जाता है। हाँ जी, तो बिज़नेस वैसे करना चाहिए, ये तो बहुत अच्छी चीज़ है।
तो आपने मुझे ये बताएं कि ये ज़मीन माशाल्लाह आपकी अपनी है, इसके ऊपर लेबर कितनी चाहिए काम करने के लिए
एक एकड़ में कम अज़ कम कोई छः लेबर के बंदे हों एक एकड़ के लिए।
एक एकड़ के अंदर? तो अभी टोटल आपके पास कितने लोग काम कर रहे हैं?
हमने बारह तेरह बंदे रखे हुए हैं।
बारह तेरह बंदे।
जी,
सैलरी पे हैं, ठेके पे हैं, कैसे होता है इसका?
ये ठेके पे देते हैं उनको।
अच्छा, उनको ठेके पे दे देते हैं।
जी ठेके पे।
नहीं, अभी आपका माशाल्लाह फल जो लग गया है, फल लगने के बाद जो है इसको आप ठेके पे रेंट कर देते हैं या ख़ुद तोड़ के उनकी पैकिंग करके आगे कैश एंड कैरी तक या दूसरी जगह पर पहुंचाते हैं?
नहीं, हम ये खुद अब तुड़वाते हैं, पैक करवाते हैं, फिर हम अपनी नाम पे ऊपर सेल करते हैं।
हम्म, यानी यानी आप खुद ही कर रहे हैं। तो आपका नेक्स्ट प्लान क्या है, कि इसको कैसे लेकर चलेंगे?
खुद ही कर रहे हैं। हमारा नेक्स्ट प्लान ये है, आड़ू को ज़्यादा बढ़ाएं,
यानी आड़ू को ज़्यादा प्रमोट करना चाहते हैं।
प्रमोट करना चाहते हैं, क्योंकि हमें ये सबसे बेस्ट लगा है, तो इसलिए हम ये आगे बढ़ाएंगे इंशाल्लाह।
तो अबरार साहब, मैं चाहूँगा कि आप हमें जो मुख्तलिफ़ किस्म के आपने ये बाग में पौधे लगा रखे हैं, मुख्तलिफ़ फल जो हैं उगाए हुए हैं, आप हमें उनका विज़िट कराएं। हम आपके साथ उनका विज़िट करते हैं, देखते हैं कि क्या क्या कुदरत की नेमतें जो हैं यहाँ पर आपने उगा रखी हैं। हम उनकी तरफ चलते हैं, देखते हैं।
चलें।
और आड़ू जो है ये एक ज़ूद हज़म है और ये हाज़मे के लिए बहुत अच्छा होता है। इसकी रंगत भी बड़ी अच्छी होती है और इसका टेस्ट भी बड़ा अच्छा होता है। तो ये आप मुझे बताएं कि ये सारे जो पौधे हैं ये अबरार ये किससे हैं?
ये आड़ू के पौधे हैं, ये आपको बताना चाह रहा हूँ, ये स्वाद की निस्बत हमारे ये पहले तैयार हो जाते हैं। हाँ,
अच्छा, स्वाद की निस्बत ये पहले तैयार हो जाते हैं, तो जिसकी वजह से इसका रेट भी ज़्यादा लगता हो।
पहले तैयार हो जाते हैं। रेट भी ज़्यादा मिलता है और कस्टमर बहुत ख़ुद आके लेके जाता है यहाँ से।
ये अंगूर का बाग है, ये हमारे दोस्त हैं जनाब अबरार साहब। तो पहले हमने आपको आड़ू का बाग दिखाया, अब ये इन्हीं का जो है अंगूर का, हम इनसे पूछेंगे कि ये कौन सी किस्म है और ये कब तक तैयार हो जाएगा और तैयार होकर ये कहाँ पर इसको भेजेंगे। जी अबरार साहब,
जी, ये थॉमसन वैरायटी है, ये उसका नाम है। तो ये बड़ी बात ये इसके अंदर बीज नहीं होता, जो हमारे इलाके में बहुत पसंद करते हैं।
ये सीडलेस है, माशाल्लाह
सीडलेस है। ठीक है जी। अब ये दस पंद्रह दिन में तैयार है इंशाल्लाह।
तैयार हो जाएगा। तो ये कहाँ आप भेजते हैं?
ये हम आउट ऑफ सिटी भेजेंगे, लाहौर हो गया, मुल्तान हो गया, फैसलाबाद हो गया।
अबरार ये मुझे बताओ कि ये बाग, ये अंगूर का बाग भी चार साल पहले लगाया था, ये अभी रिसेंटली लगाया है?
नहीं, ये भी चार साल पहले लगाया था, इकट्ठा ही हमने लगाया।
यानी जितना भी ये इकट्ठा ही है चार साल पहले है, तो इसने भी दो साल के बाद फल देना शुरू कर दिया था,
हाँ जी। जी जी, ये भी दो साल बाद रेडी था, बिल्कुल।
रेडी था।
हाँ जी, रेडी था।
तो पिछली दफ़ा अंदाज़न आपने कितना फ्रूट जो है इसका जो आपका आउट ऑफ सिटी या सिटी के अंदर गया?
ये तकरीबन आठ लाख का हमारा आउट ऑफ सिटी चला गया था।
आठ लाख का आउट ऑफ सिटी चला गया था, माशाल्लाह।
चला
इस दफ़ा क्या एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि कितना फ्रूट हो जाएगा?
उम्मीद है इंशाल्लाह इस दफ़ा डबल हो, डबल हो।
डबल हो। तो जी अबरार साहब, अल्लाह ताला बरकत दे। चलते हैं आपके आगे वाले बाग की तरफ। नेक्स्ट कौन सा हमें फ्रूट दिखाएंगे?
अब आपको दिखाते हैं कुर्बानी।
मेरा ख्याल है कि अपने इलाके
किसी ने लगाया
नहीं है।
आड़ू और कुर्बानी आलू बुखारा तो लगे ही नहीं ना, अंगूर फिर बंदे ने लगाए। ये हम जी अब कुर्बानी के पास आ चुके हैं।
अच्छा,
ठीक है जी, अब हम आपको दिखाते हैं, ये कुर्बानी भी पक्की हुई है माशाल्लाह। तो ये आप अभी लोकल सेल कर रहे हैं इसको।
ये लोकल सेल कर रहे हैं।
जी, लोकल ही कर रहे हैं इसको।
तो ये अबरार मुझे बताओ कि ये भी जो पौधे हैं आपने चार साल पहले लगाए थे,
जी, ये भी 2016 में लगाए थे हमने, सारा बाग 2016 में लगाया है।
माशाल्लाह। तो ये इसने कब फल देना शुरू किया था?
ये चौथे साल।
अच्छा, ये चौथे साल दिया, यानी दो साल बाद नहीं आया।
हाँ जी, ये चौथे साल। नहीं, ये चौथे,
अंदाज़ा ये कितने का फल होगा?
ये तकरीबन चार पाँच लाख का
यानी चार पाँच लाख ये भी दे जाएगा दो साल के अंदर या इंशाअल्लाह ताला।
दे जाता है।
तो ये भी पककर तैयार हो चुका है।
जी, बिल्कुल रेडी है।
तो इसके पैकिंग वगैरह और इसके दूसरे मामलात कैसे करते हैं आप?
इसकी पैकिंग स्पेशल छुपाते हैं अपने नाम की।
ठीक है।
ठीक है, वो छोटी बॉक्स होते हैं, उसके अंदर पैक करके ये।
हम्म हम्म। तो पौधे हैं ये फल से लदे हुए हैं। जनाब अबरार साहब, ये आलू बुखारा की कौन सी किस्म है?
ये एक ही किस्म आती है आलू बुखारे की, वही जो हमारे गर्म इलाकों में होती हैं, ठीक है, वही लगाया हमने।
ठीक है, सही है। तो ये कितने पौधे हैं, ये कब तक फल देना शुरू हो जाएंगे?
ये चालीस पौधे हैं अभी। ये
इनके फल पक के तैयार हो जाएगा?
ये अभी बीस पच्चीस दिन ले रहा है, फिर रेडी होगा।
अच्छा,
अभी कलर चेंज हो रहा है, ये देखें ना, यहाँ से कलर चेंज हो रहा है इसका।
जी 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 जी, देख रहा हूँ मैं, कलर चेंज हो रहा है।
हाँ जी, हो रहा है।
तो अबरार साहब, ये आलू बुखारा है, इसके बाद आपने लेमन लगा रखा है। लेमन जो है ये कितना फल दे देता है?
ये हमने जी तीन एकड़ में लगाया है, एक एकड़ में तीन सौ पौधा लगाया हमने, तो एक पौधे से कोई दो तीन मन उतरता है।
ये अबरार, हमने सारा आपका बाग विज़िट किया है। आप हमें ये बताएं कि बाग के लिए एक तो लेबर की कितनी ज़रूरत होती है, उसके बाद इसको पानी, खाद या पेस्टिसाइड की और क्या-क्या ज़रूरतें होती हैं, और इसको महफूज रखने के लिए आपने क्या-क्या इकदाम कर रखे हैं?
इसमें पानी की बहुत ज़रूरत होती है और खाद इसमें हर महीने बाद खाद ये मांगता है जब फल रेडी हो जाता है। तो पहले जब सीज़न आउट हो जाता है वो तो फिर तो कोई ज़रूरत नहीं होती, फिर वो बंदे रख लेते हैं एक दो पौधे कोई ख़राब ना करे, तो बस यही सिस्टम है इसका।
यानी टोटल बंदे अब अभी का दस से बारह काम कर रहे हैं।
जी, दस से बारह काम कर रहे हैं इस टाइम।
तो पैकिंग आप अपनी छुपाते हैं या छपी छुपाई लेते हैं?
नहीं, हम अपनी पैकिंग खुद छुपवाते हैं, अपना नाम प्रिंट करवाते हैं ऊपर मार्केट में, फिर हम अपना बेचते हैं।
तो अबरार, मुझे ये बताएं कि वो तमाम दोस्त जो चाहते हैं कि हम भी फ्रूट के बाग का काम करें, तो आप क्या मशवरा उनको देंगे कि ये काम कैसा है?
काम ये बहुत अच्छा है। मेरा मशवरा यही है, जो ये फील्ड में है, ज़मींदारी की फील्ड कर रहे हैं, तो उसको उनको चाहिए ये बाग लगाएं, लेमन हो गया, आड़ू हो गया, अंगूर हो गए और खुबानी, आलू बुखारा, ये ज़रूर लगाने चाहिए। इसका बहुत फ़ायदा है। आगे जाके, आगे वक्त आना, आगे जो आगे जो वक्त आना है उस पर यही।
जी अबरार, मुझे बताएं कि आपकी कामयाबी का राज़ क्या है?
कामयाबी का राज ये हमारे वालिदैन की दुआएँ हैं जो हमारे साथ हैं। तो एक मेहनत बंदा करता है, मेहनत का फल तो मिलता है आखिर।
तो अबरार साहब ने हमें बताया कि ये इतना अच्छा काम है कि दो तीन साल के अंदर ये डबल से ट्रिपल भी हो जाता है। अगर आप दस लाख लगाते हैं तो ये तीस लाख पर भी पहुंच सकता है। तो दोस्तों, ये थे मेरे साथ जनाब अबरार साहब, जिन्होंने हमें अपने बाग का विज़िट कराया। इन्होंने मुख्तलिफ़ पौधों का बाग लगा रखा है। ये पाकिस्तान में, पाकिस्तान से बाहर और लोकली तौर पर भी फल जो है वो सेल करते हैं। अगर कोई हमारा दोस्त पाकिस्तान में या पाकिस्तान से बाहर इनसे कांटेक्ट करना चाहता है, इनसे मशवरा लेना चाहता है या अपने मुल्क के अंदर इनका फ्रूट मंगवा कर बेचना चाहता है तो इनसे कांटेक्ट कर सकते हैं। और ये बहुत ही प्यारी शख्सियत हैं, वो आपको मशवरा भी अच्छा देंगी और इसके साथ साथ आपको पूरा गाइड करेंगी अगर आप अपने मुल्कों के अंदर या पाकिस्तान के किसी भी इलाके के अंदर फ्रूट मंगवाना चाहते हैं। उम्मीद है कि आज की हमारी वीडियो आपको पसंद आई होगी, आज की शख्सियत आपको पसंद आई होगी। तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें ताकि नई नई वीडियो आप तक पहुंचती रहें। खुश रहें और खुशियां बांटें।